हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज के इस video lecture में हम पढ़ेंगे position time graph, velocity time graph और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ के बारे में। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक एप्लीकेशन मिलेगा, उसे आपको डाउनलोड करना है और अभी तक मैंने जितनी भी lectures लिए हैं उसका प्रॉपर प्लेलिस्ट आपको प्रोवाइड हो जाएगा और साथ-साथ प्रॉपर नोट्स भी अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, ये जितना भी नोट्स है आपको लिखने की जरूरत नहीं है, बस आपको ध्यान से सुनना और समझना है। ठीक है, ध्यान से सुनना और समझना है और इसका नोट्स आपको उस वीडियो के प्लेलिस्ट के मिल जाएगा। मतलब उस एप्लीकेशन को अगर आप डाउनलोड करते हो तो उसमें एक सेक्शन है नोट्स का, वो भी मिल जाएगा और साथ-साथ इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी न्यूमेरिकल्स होते हैं, जो भी क्वेश्चंस बनते हैं, वो भी आपको मिल जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। तो आज हम पढ़ेंगे पोजीशन टाइम ग्राफ। पहला हम पढ़ेंगे पोजीशन टाइम ग्राफ के बारे में कि पोजीशन टाइम ग्राफ क्या होता है। ठीक है स्टूडेंट, जैसे देखो ग्राफ का मतलब क्या है, ग्राफ हम क्यों पढ़ते हैं। देखो किसी भी चीज में ग्राफ को एनालाइज करना बहुत ही इजी होता है। अगर अपने पास, जैसे आप गाड़ी पे बैठे हो और आप डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हो टाइम के साथ, आपकी पोजीशन चेंज हो रही है, ठीक है, तो आपके पास मान लो ये वन टू थ्री फोर कुछ भी वैल्यू है टाइम के रिस्पेक्ट में, मान लो फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, ठीक है, तो ये दो वैल्यू का यूज करके आप एक्स और टी के बीच में ग्राफ प्लॉट कर सकते हो। एक्स को पोजीशन कहते हैं और टी को टाइम कहते हैं। अलग-अलग टाइप का ग्राफ हो सकता है। ग्राफ बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, दो वेरिएबल जो है, यहाँ पर कौन वेरिएबल है, एक्स और टी। एक्स और टी क्या है, वेरिएबल है। एक्स और टी वेरिएबल के लिए ध्यान से सुनना, ये दो वेरिएबल के बीच में रिलेशन होनी चाहिए। जैसे अगर मान लो x is equal to two y है, तो आप क्या कर सकते हो, एक साइड x लिखोगे, एक साइड y लिखोगे, और जैसे जैसे y की वैल्यू चेंज करते जाओगे वैसे वैसे x की वैल्यू चेंज होते जाएगी, जो भी। और उस पॉइंट को अगर आप प्रोजेक्ट करोगे यहां पर, ठीक है, जैसे यहां कुछ होगा, यहां भी होगा इस तरह से, ठीक है ना, उस पॉइंट को अगर आप प्रोजेक्ट करोगे तो आपको ग्राफ कुछ इस तरह का मिलेगा। कैसा भी ग्राफ मिल सकता है, जरूरी नहीं ऐसा मिले। तो ग्राफ के लिए जैसे यहां पर कोऑर्डिनेट क्या होगा, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, मान लो ये टी वन है, तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा x zero comma T one.
पहला क्या होता है, सॉरी इसको क्या लिखेंगे स्टूडेंट, इसको लिखेंगे T one comma X zero. पहला बताता है एक्स एक्सिस, दूसरा बताता है वाई एक्सिस। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरह से किसी भी दो, जैसे यहाँ पर एक्स है, टाइम है, तो आप क्या कर सकते हो, दो इक्वेशन का यूज करके आप ग्राफ प्लॉट कर सकते हो। और उस दो, जैसे दो वेरिएबल है एक्स और टी, इसके बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन होगा और उस रिलेशन का यूज करके आप ग्राफ प्लॉट कर सकते हो। तो पहला ग्राफ जो है, ये जो पहला ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है, इस ग्राफ का मतलब क्या है? देखो यहां पर टाइम बता रहा है, ये टाइम जीरो है। मैं रेड कलर का यूज करूंगा स्टूडेंट, क्योंकि मैंने जो नोट्स बनाया है उसमें मैंने रेड कलर का यूज नहीं किया। तो रेड कलर का जो भी चीज लिखा हुआ आपको मिलेगा, आप समझ जाना, उसको आप नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, ठीक है। वो मैं समझाने के लिए आपका यूज कर रहा हूं रेड कलर। चलिए आप देखो यहां पर है टाइम एक्सिस और यहां पर है पोजीशन। तो ये ग्राफ का मतलब क्या है? ये ग्राफ का मतलब है बॉडी रेस्ट में है। क्यों? क्योंकि टाइम इंक्रीज करता जा रहा है और बॉडी, जैसे मान लो आप अपने घर से स्कूल गए, ये आपका घर था ओरिजिन, और आप स्कूल गए और स्कूल में जाके चुपचाप बैठ गए तीन दिन के लिए, पता नहीं ऐसे जाकर के बैठ गए, तो टाइम थोड़ी रुकेगी आपके लिए कि आप स्कूल गए हो टाइम रुक जाएगी, नहीं, टाइम तो बढ़ते रहेगी, लेकिन आप वहां पर जाकर के बैठ गए हो, मतलब आप रेस्ट में आ गए हो। तो टाइम इंक्रीज करता जा रहा है लेकिन पोजीशन चेंज नहीं हो रही है। तो इसका नेचर क्या हुआ, बॉडी कैसा है, रेस्ट में। जब रेस्ट में है तो वेलोसिटी जीरो, और वेलोसिटी से बनता है एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन भी जीरो। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहूंगा। अगर आपका कोई भी ग्राफ का नेचर straight line आता है, इसका मतलब स्लोप क्या है, सिंगल। यहां पर straight line आ रहा है मतलब इसका स्लोप क्या है, सिंगल, मतलब सिंगल स्लोप होगा। अभी इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, ये लाइन आप याद रखना, ठीक है। दूसरा है एस टी ग्राफ, यहां पर देखो straight line आ रहा है, ये एक तरह का पोजीशन है, और चेंज इन पोजीशन क्या कहलाता है, डिस्प्लेसमेंट। मतलब x माइनस जीरो अगर कर देंगे, x नॉट माइनस जीरो, ये हमको क्या देगा, s। तो s और t का ग्राफ अगर straight line है, मतलब यहां पर आप देख रहे हो ऐसा है, तो स्पीड क्या होता है, कांस्टेंट। और वेलोसिटी भी, भी, भी अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ का अगर straight line आता है, straight line का मतलब आप ऐसे समझ सकते हो, इस तरह से देखो मैं बता रहा हूं, straight line का मतलब क्या होता है ये समझ लो आप। जैसे आपने प्लॉट किया एक साइड एस और एक साइड टी, और ये straight line आ रहा है।
इसका मतलब ये स्लोप कहलाता है थीटा। इसके पैरेलल अगर आप यहाँ ड्रॉ करोगे तो ये भी स्लोप कहलाएगा, इसके पैरेलल ड्रॉ करोगे तो ये भी स्लोप कहलाएगा। तो यहाँ पर देखो स्लोप क्या है, कांस्टेंट है। और स्लोप क्या होता है? स्लोप होता है y coordinate upon x coordinate. यहां पर s, s अपॉन टी अगर करेंगे तो हमें स्लोप मिलेगा, और यहां पर s अपॉन टी क्या है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या होता है, वेलोसिटी। तो slope of S T graph हमको क्या देता है, वेलोसिटी। अगर straight line बनता है तो आप समझ जाना, straight line मतलब स्लोप सिंगल है, एक ही स्लोप है, मतलब कांस्टेंट है, तो वेलोसिटी एक ही है, मतलब कांस्टेंट है। तो मैंने ये लाइन इसलिए लिखा है कि अगर एस टी ग्राफ के बीच में straight line मिलता है तो आप समझ जाना उसकी वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट। उसी तरह अगर मान लो अगर velocity time graph straight line मिला हमें, आप वीडियो को चाहो तो स्पीड करके भी देख सकते हो, ये स्पीड टाइम हमको ग्राफ मान लो straight line इस तरह का मिला, तो यहाँ एक एंगल थीटा है, ये स्लोप कहलाएगा। इसके टाइम एक्सिस के पैरेलल अगर आप ड्रॉ करोगे तो यहाँ भी एक पैरेलल कहलाएगा थीटा, यहाँ करोगे तो यहाँ भी थीटा कहलाएगा। तो आप क्या देख रहे हो, straight line का थीटा क्या है, कांस्टेंट है। और वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या कहलाएगा, स्लोप का मतलब बताए थे y coordinate upon x coordinate. तो y कोऑर्डिनेट में वेलोसिटी है, वेलोसिटी बाय टाइम क्या कहलाता है, एक्सेलरेशन। तो यहाँ पर एक्सेलरेशन हमको क्या मिला, कांस्टेंट। आपको समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूं कि अगर straight line मिलता है तो स्लोप क्या होता है, कांस्टेंट, और अगर डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दिया गया है तो उसका वेलोसिटी कांस्टेंट होगा, अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया गया है तो उसका एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। चलो नेक्स्ट है हमारा स्टूडेंट, यहां आप देख सकते हो, ठीक है स्टूडेंट, इस तरह से आप देख सकते हो यहाँ पर ये ग्राफ है x और t के बीच में, x और t के बीच में ग्राफ बनाया गया, ठीक है। अब ये ग्राफ का नेचर क्या है इसको समझते हैं। इस साइड टाइम है, एक साइड पोजीशन है। टाइम इंक्रीज किया t1 से t2, टाइम जीरो भी था। जब टाइम जीरो था तो उस समय पोजीशन x0 है, जब टाइम t1 है उस समय पोजीशन x1 है, जब टाइम t2 हो गया तो पोजीशन x2 हो गया। और चेंज इन पोजीशन ही क्या कहलाता है, डिस्प्लेसमेंट। यहां पर देखो ये ग्राफ का नेचर कैसा है, straight line है। straight line मतलब स्लोप क्या होगा, टेन थीटा क्या होगा, कांस्टेंट। ये ग्राफ किसके बीच में है, एक्स और टी के बीच में। तो अगर आपको ये ट्रायंगल लिया मैंने, देखो ए बी सी, इसका स्लोप निकाला, तो इसको साइड में बड़े से मैंने बना लिया, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये थीटा है, ठीक है स्टूडेंट। आपने टेन थीटा के बारे में क्या पढ़ा था, टेन थीटा क्या होता है स्टूडेंट? आप एक चीज देखो, यहां पर एक ट्रायंगल बन रहा है जिसका नाम क्या है, ए बी सी, ठीक है। इस ट्रायंगल को अगर, ठीक है, इस ट्रायंगल को अगर आप टेन थीटा निकालना चाहते हो, आपने टेंथ में पढ़ा था टेन थीटा क्या होता था, परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक है, परपेंडिकुलर बाय बेस होता है, है ना स्टूडेंट। टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक है। तो यहां पर परपेंडिकुलर क्या है, x two minus x one, theta के अपोजिट परपेंडिकुलर कहलाता है, और बेस क्या है, T two minus T one. तो टेन थीटा क्या लिखा हूं, A B by B C. तो स्लोप क्या कहलाएगा इसका, अभी बताए थे वेलोसिटी, यहां पर भी स्लोप कांस्टेंट है। इस ग्राफ का मतलब यही है कि बॉडी जब टाइम जीरो है तो उसकी कुछ इनिशियल पोजीशन है, मतलब घर आपका ओरिजिन था, आप घर से स्कूल गए, कुछ डिस्टेंस ट्रेवल किया, कुछ डिस्प्लेसमेंट हुआ, आपकी पोजीशन चेंज हुई, आपने घर से कहाँ गए, स्कूल में गए, स्कूल में जाकर के आपने क्या किया, अपना टाइम, आपके पास टाइम स्टॉप वॉच था, आपने टाइम को चालू किया। तो जहां पर आपने मोशन चालू किया स्कूल पर जाकर के, उस समय टाइम जीरो था। फिर धीरे धीरे क्या हो रहा है, टाइम चेंज होता जा रहा है और आप स्कूल से आगे जाना स्टार्ट कर लिया, मतलब एक्स वन पे गए, फिर एक्स टू पे गए, तो टाइम भी चेंज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, स्लोप कांस्टेंट है, वेलोसिटी कांस्टेंट हो गया, क्योंकि थीटा आप देखो, इसका भी थीटा अगर निकालोगे तो क्या निकलेगा, थीटा कांस्टेंट निकलेगा, जो थीटा यहाँ है वही थीटा निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर थीटा क्या बता रहा है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, ये क्या देगा, वेलोसिटी। और थीटा अगर एक्यूट हो, एक्यूट का मतलब जानते ही हो, ये एंगल क्या है, एक्यूट है, और ये क्या है, ऑब्ट्यूस है। अगर थीटा लेस देन 90 होता है, अगर थीटा लेस देन 90 होता है तो टेन थीटा की वैल्यू क्या आती है, हमेशा पॉजिटिव आती है। तो आप याद रखना, ये थीटा तो कम आया है।
इसलिए इसकी वेलोसिटी क्या होगी? पॉजिटिव, और एक्सेलरेशन भी क्या होगी? पॉजिटिव। ठीक है स्टूडेंट, ये ग्राफ का मतलब यही है कि टाइम जब जीरो है तो पोजीशन की कुछ इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल पोजीशन है एक्स जीरो, फिर टाइम जब टी वन हुआ उस समय बॉडी की पोजीशन एक्स वन हो गई, फिर टाइम जब टी टू हुआ तो बॉडी की पोजीशन एक्स टू हो गई। लेकिन टाइम जब जीरो है ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है? इसका मतलब यही है कि टाइम जीरो होते हुए भी बॉडी अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं है। बॉडी जैसे तुम अपने घर पर नहीं हो, स्कूल पर हो, और स्कूल से तुमने अपना मोशन चालू किया, वहां से अपना पोजीशन चेंज करना स्टार्ट किया और वहीं से मोशन को कंसिडर करना स्टार्ट किया, तो जहां से कंसिडर करते हो वहां की टाइम क्या लेते हैं? जीरो। इसलिए ये ग्राफ का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। यहां पर भी इसका स्लोप क्या देगा? Change in position, x two minus x one क्या है? चेंज इन पोजीशन, और चेंज इन पोजीशन को ही क्या कहते हैं? याद रखना, change in position is called displacement and this is change in time delta T, और डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम क्या होता है? वेलोसिटी। नेक्स्ट ग्राफ स्टूडेंट, यहां पर आपका देखो, आपका एक्स टी ग्राफ दिया गया, एक्स और टी की ग्राफ दी गई है, और यहां पर जो ग्राफ का नेचर है वो कुछ इस तरह का है। देखो आपको दिखाई दे रहा है, देखना ग्राफ का नेचर कैसा है, ये देखो, ये ऐसे जा करके इस तरह का है, मतलब ये इसके ऊपर मैं रेड कलर का बना रहा हूं, देखो ऐसा है। कैसे मिला ये ग्राफ? जरूर एक्स और टी के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन होगा। उस, उस रिलेशन को अपन क्या किए, उस रिलेशन को अपन सॉल्व किए और अलग-अलग वैल्यू निकाले, है ना स्टूडेंट। उस रिलेशन को अपन सॉल्व किए, मतलब एक्स और टी के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन होगा, है ना। उस रिलेशन को सॉल्व करके पॉइंट मिला और उस पॉइंट को जोड़ दिए तो ऐसा ग्राफ मिला है। अब इस ग्राफ की नेचर क्या है, यहां पर आप देखो थीटा चेंज हो रहा है, मतलब स्लोप क्या हो रहा है, वेरिएबल है। स्लोप अगर वेरिएबल है, स्लोप का मतलब क्या होता है, y coordinate upon x coordinate. तो यहां पर स्लोप कैसे चेंज हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है, मतलब इसका स्लोप क्या बताएगा, वेलोसिटी। ठीक है, slope of x t graph क्या होता है, वेलोसिटी। ठीक है, तो स्लोप अगर वेरिएबल है तो वेलोसिटी भी क्या होगा, वेरिएबल होगा। ठीक है स्टूडेंट, अगर acceleration variable, sorry velocity variable है लेकिन एक्सेलरेशन क्या आएगा, कांस्टेंट। जैसे आप जानते हो a इज इक्वल टू क्या होता है, v minus u upon t।
V चेंज हुआ, u चेंज हुआ, लेकिन इसको सॉल्व करेंगे तो a का एक कांस्टेंट वैल्यू आएगा। तो ये ग्राफ किसका है? कांस्टेंट एक्सेलरेशन का ग्राफ है। ये किसके बीच का ग्राफ है? X और t के बीच का ग्राफ है। Graph for uniformly accelerated motion, मतलब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है मतलब क्या? एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म इसका मतलब हो गया एक्सेलरेशन कांस्टेंट है। यूनिफॉर्म का मतलब कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो ये वेरिएबल यहाँ पर थीटा चेंज हो रहा है, देखो थीटा वन से थीटा टू। अब बताओ थीटा वन बड़ा है कि थीटा टू बड़ा है? देखो आप एंगल मेजर करो, एंगल कैसे बनाते हैं, थीटा बनाते कैसे? इस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ किया है ऐसे, इस पॉइंट पे थीटा निकालना है, टेंजेंट ड्रॉ करेंगे इस तरह से, इस तरह से टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, और ये जो एक्स एक्सिस में कट करती है इसे ही स्लोप कहते हैं, ठीक है स्टूडेंट। अब बताओ एक चीज, कौन बड़ा है? देखो आप ज्यादा ऐसे वर्टिकल है एक और एक ऐसा है, तो ये एंगल बढ़ गया, तो आप बताओ किसका एंगल बढ़ गया? थीटा वन बड़ा है, सॉरी यहाँ पर थीटा टू बड़ा है, आप देख सकते हो ये छोटा एंगल है, ये बड़ा एंगल है। तो थीटा अगर इंक्रीज किया मतलब वेलोसिटी इंक्रीज किया। क्यों? क्योंकि थीटा ही क्या कहलाता है? स्लोप। और स्लोप मतलब क्या है? टेन थीटा मतलब स्लोप है, और स्लोप इसका क्या बताता है? एक्सटी ग्राफ का स्लोप। अभी हम एक्सटी ग्राफ के बारे में पढ़ रहे हैं, और ये क्या बताएगा? वेलोसिटी। मतलब बी पॉइंट पे वेलोसिटी इंक्रीज कर गई, ए पॉइंट में कुछ वेलोसिटी थी, मान लो दस थी, बी पॉइंट में वेलोसिटी बढ़ गई। तो आप ग्राफ को देख करके ये कंक्लूड कर सकते हो, एक्सटी ग्राफ को देख करके ये कंक्लूड कर सकते हो कि वेलोसिटी बढ़ रही है या घट रही है। तो वेलोसिटी अगर बढ़ेगी तो एक्सेलरेशन क्या होगा? एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा। टाइम के साथ अगर वेलोसिटी बढ़ती है तो एक्सेलरेशन होता है पॉजिटिव। तो यहाँ ए से बी जाने में वेलोसिटी बढ़ रही है, क्यों बढ़ रही है? क्योंकि स्लोप बढ़ रहा है, और स्लोप अगर बढ़े तो हम क्या कहेंगे? वेलोसिटी बढ़ गई। अच्छा, इस वेलोसिटी को क्या कहते हैं? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर एक ही पॉइंट पे टेंजेंट बन रहा है, यहाँ भी एक ही पर्टिकुलर टाइम पे बनेगा ये, ठीक है, इस टाइम पे बनेगा, इसलिए ये क्या कहलाएगा? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। एवरेज क्या होता था? Delta x by delta t. Instantaneous क्या हो जाएगा? डेल्टा टी के जगह में जीरो लिख देना बस, delta t tends to zero, तो ये क्या हो जाएगा? D x by D T. ठीक है स्टूडेंट, अब देखो s इज इक्वल टू क्या था? X माइनस एक्स नॉट, इसको ही क्या बोलते थे? चेंज इन पोजीशन। क्योंकि स्टूडेंट देखो पहले ऑब्जेक्ट यहाँ है जब टाइम जीरो है तो, टाइम बढ़ता गया, एक्स पॉइंट पे रेड पेन से लिख रहा हूं मैं स्टूडेंट, ठीक है, ताकि कंफ्यूज नहीं होना आप, इस पे मैं पूरा रेड पेन से यूज कर रहा हूं। टाइम थोड़ा बढ़ा, मान लो ये टाइम टी वन हुआ यहां तक, तो देखो पोजीशन कहां पहुंच गया बॉडी, एक्स पे। तो पोजीशन का चेंज को ही क्या कहेंगे, एस। तो एस क्या है, ये यहां से यहां तक और ये यहां से यहां तक, मतलब एक्स माइनस क्या है, एक्स नोट को ही क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट। चेंज इन पोजीशन को ही डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। चलो नेक्स्ट है velocity time graph. Displacement time graph हमने पढ़ा। इस ग्राफ में आप क्या समझ रहे हो कि टाइम इंक्रीज करता जा रहा है। देखो जीरो था, टी वन हुआ, टी टू हुआ, है ना, और वेलोसिटी वही का वही है, वी जीरो यहां भी, यहां भी वी जीरो है, यहां पर भी वी जीरो है, यहां पर भी वी जीरो है, मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है। और जब वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है तो उसको हम कहते हैं यूनिफॉर्म वेलोसिटी। जब भी वेलोसिटी कांस्टेंट रहे तो याद रखना उसको क्या कहेंगे, यूनिफॉर्म। और इसके अंदर का एरिया क्या देगा, area under velocity time graph क्या देगा, डिस्प्लेसमेंट। कैसे, एरिया क्या होता है, एल इंटू बी। देखो एस मतलब हो गया यहाँ डिस्प्लेसमेंट, ठीक। ये क्या होगा, V zero into T two minus T one, यहां से यहां टी टू है और यहां से यहां टी वन है, तो T two minus T one कहां से कहां की वैल्यू है, यहां से यहां तक। तो इस इंटरवल के बीच में आपने ये एरिया अगर निकाला है तो इस इंटरवल के बीच में, मतलब टी वन से टी टू तक के बीच में आपने क्या निकाल लिया, डिस्प्लेसमेंट। और अगर स्लोप बोलते हैं हम तो स्लोप का मतलब क्या होता है, y coordinate upon x coordinate. तो वेलोसिटी बाय टाइम क्या होता है, एक्सेलरेशन। ये क्या देगा, एक्सेलरेशन। तो बताओ चेंज इन वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी यहां भी वही वी जीरो है, यहां भी वी जीरो है, तो v zero minus v zero करोगे अपॉन टी कुछ भी रहे तो ये क्या मिलने वाला है, जीरो। इसलिए यहां पर एक्सेलरेशन क्या है, जीरो है। नेक्स्ट ग्राफ है कि वेलोसिटी जब टाइम जीरो है तो बॉडी के पास कुछ इनिशियल वेलोसिटी है। टी वन टाइम पे बॉडी यहां पहुंच गया, मतलब वेलोसिटी चेंज हो गई, वी वन हो गई होगी। टी टू टाइम पे वेलोसिटी वी टू हो गई। इसका मतलब क्या है इस ग्राफ का, देखो टाइम जब जीरो है तो बॉडी के पास कुछ इनिशियल वेलोसिटी है। कहने का मतलब ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, मतलब बॉडी कहीं से चलते हुए आ रही थी, ये पॉइंट पे तुम स्टॉप वॉच लेकर के खड़े हो, बॉडी चलते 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 यहां पर आई, बॉडी चल ही रही है, तुमने अपना स्टॉप वॉच चालू किया तो यहां पर टाइम जीरो हो गया। जब टाइम जीरो तो भी उसके पास कुछ इनिशियल वेलोसिटी है यू।
फिर चलते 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 बॉडी यहाँ पहुँच गया, तो टाइम कितना हो गया, बी पॉइंट पे पहुँचा, टाइम हो गया टी, तो बॉडी का वेलोसिटी हो गया वी। तो ये वही कंडीशन है, क्योंकि कोई भी गाड़ी अगर स्टार्ट होती है उस समय वो रेस्ट में रहती है, लेकिन अगर कोई गाड़ी चलते हुए कहीं से आ रही थी, ए पॉइंट पे पहुँची, तुमने स्टॉप वॉच वहाँ पर चालू किया, तो वहाँ पर चालू किया मतलब टाइम क्या है, जीरो। अब वहाँ से आपने कंसिडर करना चालू किया, क्योंकि बॉडी के पास ऑलरेडी क्या था, बॉडी ऑलरेडी मोशन में था। तो यहाँ पर देखो एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि वेलोसिटी में चेंज आया है, स्पीड चेंज आया ना। अगर आप ए निकालोगे तो ए का फॉर्मूला क्या होता है, V two minus V one upon T two minus T one. तो ये टी वन में कुछ वी वन है, टी टू में आपका वी टू है, दोनों को सॉल्व करोगे एक्सेलरेशन मिलेगा। इसके अंदर का एरिया क्या देगा, अगर आप टी वन से टी टू के आपको एरिया निकालनी है तो वो हमको देगा डिस्प्लेसमेंट। तो आप कैसे निकालोगे एरिया, क्योंकि वेलोसिटी लेंथ इंटू ब्रेथ करेंगे तो इसके अंदर का एरिया क्या आ रहा है, ये पूरा आ रहा है, मतलब ट्रायंगल आ रहा है, ये ट्रायंगल वन और ये रेक्टेंगल टू। तो आपको क्या लिखना है, A one plus A two. A one क्या है, ए वन है half into base into height, half into base into height. और ए टू क्या है, बेस क्या हो जाएगा, T two minus T one, that is delta T, और ये क्या है, डेल्टा वी। उसी तरह ए टू क्या निकलेगा, ए टू निकलेगा, ये नीचे वाला पार्ट है, तो नीचे वाला पार्ट में T two minus T two minus T one और V one into V one minus zero, means V one minus zero into T two minus T one, तो ये कितना हो जाएगा। इस तरह से आप ए टू निकाल सकते हो। तो इसका एरिया हमको क्या देता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया देता है डिस्प्लेसमेंट, और स्लोप देता है एक्सेलरेशन, याद रखना। लेकिन ये एक्सेलरेशन जीरो नहीं होगा। इस ग्राफ का यही मतलब है कि बॉडी जब टाइम जीरो तो भी उसके पास इनिशियल वेलोसिटी है, यहाँ पर तुम खड़े थे, ठीक है स्टूडेंट। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे, ये देखो आप काइनेमेटिक इक्वेशन के बारे में ग्राफिकल मेथड्स, ठीक है स्टूडेंट। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, ठीक है स्टूडेंट, थैंक यू।